हिसे दोस्तों आज़कर फेस्बूक बहुत कर रहे हो लगता है कि और और आपके अपने पास्वर्ड में यूज़ कर रहे हो दोस्तों अगर आप लोग भी Facebook यूज़ कर रहे हो और आपके password आपको लगता है कि आपकी girlfriend को पता लग गया है या फिर आपको ऐसा लगता है कि भाई उसको यह पासवर्ड तो दोस्तो आपको password चेंज करना पड़ेगा अपने Facebook का खाया अपको मेरी हरे भाई Salamon, अब आपका भी यक्वी लड़की का चेक्तर दोस्तों व्हसे पहले चेंज करें अपने Facebook के password को टो दोस्तों Facebook के password को को चेंज करने के लिए सबसे ईजी तरीका मैं बताऊंगा दो तरीके इंपोटेंट है जो कि आपको जान ली होने जाहिए दुनों तरीके मैं आपको इसमें बताऊंगा धियान से जरूरर सुनना तो भी कि पहला तरीका क्या है फेस्बुक के पास्वर्ट कोचेंच करने का वो है दोस्तों यहां तीन लाइंस प्लिक करने बार आप पाऊबड है यहां पे क्सक्रायब मेरी दोस्तों इस प्रोफाइल पे लाइक सब्सक्राइब मत करना पहला इनगा जो यहाиру उत पर बताईन जाती पर आपको पता होनी चाहिए उसी एकलिए दोस्तों बताता हूँ कि आपको क्या करना है आपको जाना है यहाँ पर उपर settings पर क्लिक करना है और उस settings पर क्लिक करने बाद आपके सामने account नाम से कुछ ऐसी information आएगी अभी रुक जाओ अगर नहीं आ रहा ऐसा कुछ भी information तो second व दोस्तों password security पर क्लिक करने के बाद आपके पास option आएगा change password का अब दोस्तों आपको लगेगा भी है मेरा काम हो गया पर दोस्तों नहीं अगर आप लोगों के पास यह वाला option ही नहीं आया तो क्या करोगे वो मैं आपको second तरीके में बताऊंगा अगर आपको तरीका समझ मे आगया यह वाला फर्स चाला तो अब आपको इसके अंदर current password डालना है जो भी आपका password है ऐसे कुछ भी डाल देना जो भी नया password डालना है वो डालना ठीक है similarly retype करना और दोस्तों यहाँ पर update password पर क्लिक कर देना ठीक है दोस्तों यह था हमारा पहला तरीका अब दोस्तों अगर दूसरा तरीका भी काम नहीं करेंगे तो मैं तीसा तरीका बताऊंगा तो शांती बनाए रखना क्योंकि दोस्तों हर चीज 5 सेकंड में नहीं मिल पाती है तो दोस्तों अभी हम लोग इस account को लोड करते हैं और दूसरी स्क्रीन आपके पास कैसी आएगी तो दूस्तो आप इस सेटिंग्स पर क्लिक करता हूं तो दोस्तों मेरे पास जो सेटिंग्स आ रही है वो डिफरेंट आ रही है अभी अगर आपके पास ऐसी सेटिंग्स आ रही है तो मैं जो तरीका बताऊंगा वो आपके उसमें काम करेगा दोस्तों इसके अंदर आपको ढूनना है क् change password दोस्तों आगर आपके पास अभी वाला option नहीं आया तो तीसा तरीका आपको पक्का help करेगा दोस्तों तीसा तरीका है वो सबसे सरल है और सबसे easy है तो बताये तो आपको आपको क्या करना है आपको अपनी profile पर यहां पर settings पर क्लिक करने दो settings पर क्लिक करने बाद नीचे कुछ भी आए अलाना फलाना डिकाना कुछ भी आए आपको क्या करना है ओपर यहां पर लिखना है change और दोस्तो चेंज लिखते साथ ही आपको change password का option आजएगा उस पर क्लिक करो और enjoy मारो अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो एक option और सुनते हो जाओ दोस्तों अगर आपको current password अगर आप भूल चुकी हो तो भाई नीचे forgot password पर क्लिक करो और दोस्तों अगर अपने अपने phone के अपने account के साथ WhatsApp या email ID कुछ भी करकी दी ना तो उसको यहाँ पर क्लिक करो यहाँ पर continue पर क्लिक करो आपके पास एक email जाएगी email के अंदर 8 digit का code आएगा वो यहाँ पर डालोगे continue पर क्लिक करोगे आपका account login हो जाएगा इससे easy तरीका मेरे पास तो है न तब तक ले शबाख है